आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ Classes के यूट्यूब चैनल पर। हाँ जी, थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा। क्या LOCKDOWN के अंदर हम माल की सप्लाई कर सकते हैं? क्या बिल इशू कर सकते हैं? क्या E-WAY bill इशू कर सकते हैं? क्या कहता है जीएसटी लॉ और क्या कहता है हमारा डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट? इस बात को समझना है इस वीडियो के अंदर। मेरे पास बहुत सारे क्लाइंट का फोन आ गया कि सर हमारे घर पे रखा रखा सामान बेकार हो रहा है, हमारी फैक्ट्री में रखा रखा सामान बेकार हो रहा है, तो हमसे कोई सप्लायर कह रहा है कि माल भेज दो, थोड़ा बहुत माल बेच लेंगे 2 घंटे दुकान को खोलकर, या हमारी स्टेट में LOCKDOWN नहीं है या कम टाइम का LOCKDOWN है तो आप माल भेज दो। तो आप मुझे बताओ, क्या जीएसटी के अंदर ऐसी कोई रेस्ट्रिक्शन है कि हम माल भेज सकते हैं LOCKDOWN के अंदर? क्या हम बिल काट सकते हैं? हम बात करते हैं यहाँ पर दिल्ली की, तो यहाँ पर इस बात को हमें समझना है कि अगर आप LOCKDOWN के अंदर ऐसी किसी आइटम में डील कर रहे हैं जो एसेंशियल गुड्स नहीं है, पहले इस बात को समझ लेना कि ऐसे आप किसी गुड्स में डील कर रहे हैं जो एसेंशियल गुड्स नहीं है, तो अगर आप उसका बिल बनाते हैं, अगर आप उसका E-WAY bill बनाते हैं, सर कैसे बनाएंगे बिल और E-WAY bill? भैया बिल और E-WAY bill तो बन ही रहा है ना, पोर्टल पर जाकर बन रहा है, कोई दिक्कत ही नहीं है। या आपसे कोई ट्रांसपोर्टर कह देता है कि भाई आप हमें माल दे दो, हम आपकी सप्लाई कर देंगे, तो इस बात को ध्यान रख लेना, डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट इस बात को मना करता है। तो कल को अगर आपने बिल बनाकर, E-WAY bill बनाकर किसी भी ट्रांसपोर्टर के थ्रू या अपनी गाड़ी से माल भेज दिया, तो कल को आपको ऐसा नोटिस आ सकता है। सर क्या ऐसे नोटिस पहले भी आए हैं? हाँ जी, पिछले साल हमारे एक क्लाइंट को ऐसा नोटिस आया था। उस नोटिस में क्या लिखा था, इसे बात को समझना। यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि the e-way bill facility has been downloaded. Department ने क्या करा, E-WAY bill पोर्टल से डाउनलोड कर लिया कि भाई LOCKDOWN के अंदर कितने लोगों ने E-WAY bill इशू करे हैं, और सारे डेटा को डाउनलोड करके सबको एक नोटिस भेज दिया कि भाई जब कंट्री के अंदर कंप्लीट LOCKDOWN था तो तुमने E-WAY bill कैसे इशू करा। अगर वहां पर E-WAY bill essential commodity का था तो उसे तो छोड़ दिया, और अगर एसेंशियल कमोडिटी का नहीं था तो आपको ये नोटिस भेज दिया गया है। तो अगर आप इस नोटिस से बचना चाहते हैं तो भैया मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि भाई इस तरह का कोई भी बिल इशू ना करे, E-WAY bill इशू ना करे, जिससे आपको दिक्कत आए, दिक्कत आने की संभावना है। तो अब यहां पर क्लाइंट ये कहेगा तो सर अब हम इस केस में क्या करें?
अब हमारा तो माल फैक्ट्री में सड़ रहा है, ठीक है, हमारे घर पर सड़ रहा है, तो भैया डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट ये कहता है कि भाई यहाँ पर कंप्लीट LOCKDOWN है, ना तो आदमियों की मूवमेंट्स होगी और ना ही यहाँ पर गुड्स की मूवमेंट्स होगी। तो आपने मूवमेंट्स करी कैसे, तो आपको ये दिक्कत आ जाएगी। कई लोग कहेंगे सर मेरे घर पे माल रखा हुआ था तो मैंने तो घर से ही बेच दिया। भैया अगर आपके घर पर माल रखा हुआ था तो सबसे पहले बताओ जीएसटी के अंदर आप अपनी फैक्ट्री या अपने ऑफिस में माल रख सकते हैं, घर पर माल नहीं रख सकते। अगर आप घर पर माल रखना चाहते हो तो आप उसे additional place of business registered करा के रखो। तो आप इस केस में समझ लीजिए, अगर आप कल को ये कहेंगे मैंने घर से माल बेच दिया तो वो आपका एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस होना चाहिए। लेकिन अगर आपका कोई क्लाइंट आपसे जबरदस्ती कर रहा है कि नहीं भैया हमें माल भेज दो, हमें जरूरत है माल की, तो भैया अगर आप भेज रहे हो तो ये आपका रिस्क है, लेकिन कल को नोटिस आने की संभावना पूरी पूरी है। तो मेरी ये रिक्वेस्ट आप लोगों से है कि LOCKDOWN के बीच में आप ना तो कोई बिलिंग करें, ना कोई E-WAY bill बनाए अगर आपकी एसेंशियल कमोडिटी नहीं है। सर मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट हूं, मैं अपना बिल बना सकता हूं क्या? बिल्कुल बना सकते हो भाई, चार्टर्ड अकाउंटेंट घर से सर्विस दे सकता है, बना सकता है। अब जैसे हम जो अपनी पेन ड्राइव सेल कर रहे हैं, घर से ही सेल कर रहे हैं, तो हम इस पीरियड में ये बिल बना सकते हैं। तो यहां पर आपको ये समझना पड़ेगा कि भाई LOCKDOWN के अंदर सप्लाई हो सकती है या नहीं। आप अपना व्यू पॉइंट बताएं भैया, जो मेरा व्यू पॉइंट था मैंने वो आपको यहां पर बता दिया। आप अपना व्यू पॉइंट मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं कि आपका व्यू पॉइंट क्या है। और हाँ भैया, आप लोग मुझसे बार बार कहते थे कि सर पैसे नहीं है, पैसे नहीं है, LOCKDOWN में कुछ डिस्काउंट कर दो। तो अब की बार हमने कोविड-19 डिस्काउंट निकाला है। तो अगर किसी ने अभी तक पेन ड्राइव नहीं ली है तो पेन ड्राइव ले ले, जिसमें हमारा 120 से 150 घंटे का कोर्स है और अगले 6 महीने तक, अगले 12 महीने तक आपको अपडेट्स भी देते हैं। सर मैगजीन के लिए माफ़ी चाहता हूँ, हमारी जो इस बार की फिजिकल मैगजीन आप लोगों को नहीं मिली क्योंकि हम प्रिंटिंग नहीं करा पाए। लेकिन ये बात मैं आपको बता दूं, अब अगर कोई मैगजीन लेगा इस महीने से हम उसे प्रिंटिंग करा कर भी देंगे और मैगजीन के ऊपर भी डिस्काउंट है। तो ये डिस्काउंट कब तक है? 100 रजिस्ट्रेशन तक है। अगर किसी ने अभी तक मैगजीन नहीं ली है तो वो डिस्काउंटेड प्राइस पर ले सकता है। और संडे का तो आपको पता ही है, इस संडे हम बात करने वाले हैं किसके ऊपर, जीएसटी में एडमिनिस्ट्रेटर के ऊपर। तो अगर किसी ने इस वेबिनार में अभी तक अपना रजिस्ट्रेशन नहीं कराया है तो वेबिनार में अपना रजिस्ट्रेशन करा ले, इसमें हम सारे टॉपिक को डिस्कस करेंगे। वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। हाँ, ये बात क्लियर है कि भाई LOCKDOWN में अगर आप बिल बना रहे हो तो ये आप अपने रिस्क पर बनाओ। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद करता हूँ। Thank you for watching. Thank you ji.